Hello students, welcome to your most favorite educational channel that is Magnet Brains. Students, यहाँ पे आपको kindergarten means K G से क्लास ट्वेल्व तक आपको आपका पूरा सिलेबस मिलता है, वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री। और हाँ स्टूडेंट्स, अब हमारे प्लेटफॉर्म पे आपको बुक्स और ई बुक्स भी अवेलेबल हैं। और हाँ स्टूडेंट्स, यहाँ पे जो कंटेंट है उसको और ज़्यादा एफिशिएंट बनाने के लिए हमने अपने कंटेंट को कुछ कैटेगरीज में डिवाइड किया है, जैसे sample paper solution booklet, then M C Q booklets, theory booklet and many more. तो अगर आपको बुक्स चाहिए तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन पे जो फॉर्म अवेलेबल है उसे फिल करिए और सबमिट करिए। जैसे आप सबमिट करेंगे हमारी टीम आपसे कांटेक्ट करेगी। राइट स्टूडेंट्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज की स्टडीज। आज हम हम अपने क्लास वन के International English Olympiad that is I E O में जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। So today's topic students, word pairs and odd one out. Yes, तो ये हम पूरा टॉपिक कंप्लीट करेंगे। तो आज हम पढ़ेंगे word pairs. What is word pairs? Word माने कोई भी Word, Pairs means pairing करना, एक साथ करना, ठीक है। Like I will give you one example. Foot, foot एक वर्ड है एंड बॉल, बॉल भी एक और वर्ड है। ये दोनों वर्ड को हमने पेयर कर दिया, एक साथ कर दिया, तो क्या हो गया? फुटबॉल, राइट। तो टू डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स को हमने एक सिंगल वर्ड बना दिया। So this is known as pairing of word, ठीक है। अब जैसे कुछ चीजों को हम एक साथ बोलते हैं, जैसे अंकल एंड आंट, तो अंकल के साथ आंट को हमने ऐड कर दिया। फादर एंड मदर, तो फादर के साथ हमने मदर को पेयर कर दिया। तो like this we will do word pairing. Okay, चलो स्टार्ट करते हैं। एग्जाम्पल आप देखेंगे तो आपको और समझ में आ जाएगा। Yes student, so see the first example. What is the heading, what is the topic? Choose the words which form appropriate word pair. यहां पे आपको एक क्वेश्चन में एक वर्ड दिया है, right, like black, black is a word, ठीक है, काला, ब्लैक एंड, तो ब्लैक के साथ जो सूटेबल वर्ड पेयर करेगा, जोड़ी बनाएगा, वो हमें यहां से ढूंढना है, ठीक है। तो कौन कौन से ऑप्शंस हैं हमारे पास? Light, white, bright and pen. तो देखो काले के साथ क्या पेयरिंग होनी चाहिए? सफेद। So black and white. Understood students? तो ब्लैक के साथ क्या पेयरिंग हुई? व्हाइट की पेयरिंग हुई, ठीक है, काला और सफेद, है ना। तो ऐसे होती है वर्ड पेयरिंग, राइट। अब ब्लैक के साथ हम ब्राइट नहीं बोलेंगे, ब्लैक के साथ हम पेन नहीं बोलेंगे। अगर हमें कभी बोलना है तो ब्लैक एंड व्हाइट स्क्रीन, ऐसे बोलते हैं ना हम, ब्लैक एंड व्हाइट स्क्रीन। तो ब्लैक के साथ पेयरिंग होती है व्हाइट की, व्हाइट की पेयरिंग हम कर सकते हैं, जो सबसे ज्यादा सुइटेबल ऑप्शन है इन चारों ऑप्शन में से, ठीक है, अंडरस्टूड। चलो अब सोल्यूशन करना शुरू करते हैं। आप भी पेपर पेन लेके रेडी हो जाओ स्टूडेंट्स, ठीक है। चलो see the first question.
Yes, picture भी देखते जाना, उससे कुछ आपको हिंट मिलती जाएगी, right? So bedsheet and bedsheet, चादर। तो बेडशीट के साथ जो वर्ड पेयर करेगा वो कौन सा हो सकता है? सोफा। बेडशीट और सोफा, बेडशीट एंड बेड, चद्दर और पलंग, bedsheet and pillow cover and table. तो जब भी बेडशीट हम मार्केट से लेने जाते हैं उसके साथ हमें पिलो कवर मिलता है? बिल्कुल मिलता है, क्योंकि वो दोनों की पेयरिंग ही है ऑटोमेटिकली। तो bedsheet and the correct answer is pillow cover. तो बेडशीट के साथ किसकी पेयरिंग होगी? पिलो कवर की, ठीक है। चादर और तकिया, bedsheet and pillow cover. Okay, understood है ना? बहुत इजी स्टूडेंट्स। यस, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, चीजें बहुत इजी हो जाएंगी, ठीक है। बस रीड करो, हर ऑप्शंस को आपको पढ़ के देखना है स्टूडेंट्स, ठीक है। Now see the next one, light and रोशनी और और डे हो सकता है क्या? रोशनी और दिन, डार्क, रोशनी और अंधेरा, लाइट एंड डार्क, रोशनी और बल्ब, रोशनी और कैंडल। तो क्या होगा सोचो, think it off. Yes, light and dark, रोशनी और अंधेरा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो लाइट के साथ कौन सी पेयरिंग होगी? लाइट के साथ होगी पेयरिंग डार्क की, उजाला और अंधेरा, light and light and dark. Okay students, तो लाइट की पेयरिंग होगी डार्क के साथ, लाइट एंड डार्क, ठीक है। Now see the next question. Yes, lock and, ये तो बहुत सिंपल है, ताला और ताला और उसकी चाबी। तो लॉक एक हो गया सम, एक है ओपन, लॉक एंड ओपन, एक है luck, and the fourth option is key. Key मतलब चाबी। तो lock and key, very simple, ताला और चाबी। So the correct pairing with lock is key. Understood? ताले की चाबी, लॉक की। ओके, है ना, बहुत इजी और बड़ा मजेदार। चलो आगे बढ़ते हैं। See the next one, sweet, मीठा, स्वीट एंड, अब स्वीट के साथ किसकी पेयरिंग होगी? बिटर, बिटर माने कड़वा। Tasty, sweet and tasty, yummy, sweet and yummy, sweet and sour, मीठा और खट्टा, है ना। कोई भी चीज हम बोलते हैं ये अचार तो बड़ा मीठा खट्टा सा है, right? So the exact pairing with sweet is sour. The meaning of sour is खट्टा, ठीक है। तो स्वीट के साथ किसकी पेयरिंग होगी? सार, मीठा और खट्टा, स्वीट एंड सार। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। See the next one, past. Past माने पिछला, जो बीत गया। Okay, P A S T, past. Past के साथ किसकी पेयरिंग होगी? टुमारो माने कल, फ्यूचर जो आने वाला है, यस्टरडे जो बीत गया, नन ऑफ these माने कोई भी नहीं। तो पास्ट एंड फ्यूचर, पुराना और मतलब पास्ट मीन्स हमारा भूतकाल जो निकल गया, एंड फ्यूचर मीन्स भविष्य जो आने वाला है, ठीक है। क्योंकि क्या होता है, पास्ट मीन्स भूतकाल, अभी मतलब वर्तमान माने प्रेजेंट काल, एंड वर्तमान means present, that is the वर्तमान काल, और जो आने वाला हम उसको क्या बोलते हैं, भविष्य काल, that is future. तो क्या होता है, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर, ठीक है। तो पास्ट के साथ क्या हो जाएगा, फ्यूचर। पास्ट माने जो चला गया, फ्यूचर जो आने वाला है। So the correct pairing of past and future. Okay, आगे बढ़ते हैं। बैक, बैक मीन्स पीछे, ठीक है। तो क्या पेयरिंग हो सकती है, एक है फार, फार माने दूर, forth, F O R T H, forth, ठीक है, फास्ट एंड लेस। तो बैक के साथ होगी पीछे, फोर्थ मीन्स आगे, ठीक है। So the best pairing with back is forth, F O R T H, forth, पीछे आगे, बैक फोर्थ। ओके, पीछे का क्या होगा पेयरिंग, आगे, ठीक है। चलो अब और देखते हैं, बहुत सिंपल है। शर्ट, शर्ट के साथ क्या जरूरी होता है स्टूडेंट्स, जल्दी से बताओ, सोच लो क्या होगा। Pant, hats, pants, hats, belts and shoes. Shirt पहनोगे तो उसके साथ जरूरी क्या है पहनना बेटा, पैंट्स पहनना। Okay, so the pairing of shirts and pants है ना, बहुत इजी। शर्ट बगैर पैंट के तो पहनोगे नहीं, तो शर्ट की पेयरिंग होगी पैंट के साथ, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। माने सबसे ज्यादा जरूरी शर्ट के साथ क्या है, पैंट है ना। तो जो चीज एग्जैक्ट होगी सबसे ज्यादा वही हमारा आंसर होगा, ठीक है ना। चेयर, चेयर कुर्सी, bed, cot, table and wood. तो क्या होगा, चेयर के साथ हम क्या बोलते हैं, chair and table. So the best pairing of chair and table. Okay, कुर्सी और टेबल, चेयर एंड टेबल, ठीक है। तो हर ऑप्शन को आपको रीड करना है और बोल के देखना है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। यस, नेफ्यू, आपकी बहन का बच्चा, आपकी बुआ के बच्चे, है ना, वो आपके पापा के क्या होंगे, आपकी बुआ की बेटी क्या होगी, आपके पापा की नीस, और बुआ का बेटा क्या होगा, नेफ्यू, ठीक है। तो नेफ्यू एंड नीस, भांजा भांजी, ठीक है। फ्रेंड नहीं होगा, ब्रदर नहीं होगा, कजिन नहीं होगा। नेफ्यू के साथ कौन सा Word Pair जाएगा, नीस, ठीक है, नेफ्यू एंड नीस, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं। Ladies, ladies and gentleman, hello ladies and gentleman, सुना है ना कई बार। तो लेडीज के साथ हमारा Word Pair जाएगा जेंटलमैन, This one, gentleman. Okay, M A N man, gentleman means एक आदमी और जेंटलमैन मीन्स बहुत सारे। देखो यहाँ पे एम ई एन मैन आ गया तो ये प्लूरल हो गया, ठीक है। यहाँ पे M A N man means ये सिंगुलर है, एक आदमी को हम बोल रहे हैं जेंटलमैन, और अगर बहुत सारे तो हम बोलेंगे gentleman. Okay students, so ladies and gentleman, right? Okay, तो ये थी वर्ड पेयरिंग। हमने कैसे वर्ड्स को रीड किया और जो बेस्ट सुटेबल ऑप्शन था हमने उसकी जोड़ी बना दी, उसको पेयर कर दिया। ओके स्टूडेंट्स, तो प्रैक्टिस करो, मैम ने आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स दे दिए हैं, राइट? प्रैक्टिस करो और भी वर्ड्स ढूंढो और प्रैक्टिस करो। हम और भी एग्जाम्पल के साथ प्रैक्टिस करेंगे। फिर मिलेंगे स्टूडेंट्स एक न्यू टॉपिक के साथ। Till then bye bye, take care.